Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने चाहरा हूँ कि किसी भी आरे में कोई number largest है और second largest है कैसे पता करेंगे तो चलिए इसका code लिखते हैं तो इसके लिए मुझे सबसे पहले code को डिविट कर देता है तो यहां पे हम integer variable ले रहें int a double r और इसका size देर 25 और उसके बाद दूसरा variable i और तिसरा n उसके बाद 2 और integer variable max1 और max2 उसके बाद यहां प्रिंटर फंक्शन लिख रहें यहां पे message प्रिंट कराएंगे enter size of array उसके बाद scanner फंक्शन लिख रहें scanner % or d amp% m उसके बाद फिर से प्रिंटर फंक्शन लिख रहें प्रिंटर और और यहां पे enter elements in the array और यहां पे power loop लिख रहें यहां पर i का value start होगा 0 से यहां पे condition check होगा i less than n और i plus plus और यहां पे scanf और फंक्शन लिखने जारे scanf यहां पे %d उसके बाद amp% and a double r of i फिर यहां पे हम यहां पे max equal maximum equal to max to equal to int underscore mean minimum value integer को जो भी है वो इसमें store करने जारे तो चलिए उसके बाद यहां पे for loop फिर से लिखने है bar और यहां पे i का value start होगा 0 से condition जो कि देने i less than n i plus plus उसके बाद यहां पे if if double r of i greater than max greater than max होना कर होगा अगर यह condition सही है यहां पे max 2 equal to max 1 or max 1 equal to a double r of i or or फिर यहां से condition लिख रहा है यहां पे a double r of i greater than max 2 अगर यह condition सही है तो यहां पे max 2 equal to 8 double r of i उसके बाद यहां पॉर्डू से बाहर चले जाते हैं और यहां पे print function फिर से लिखने यहां पे यहां पे लिखने largest element equal to percent d और यहां पे max 1 का value पिर से प्रिंट function यहां पे लिखने second largest element equal to percent d यहां पे लिखने max 2 बस इता है यह code जसे हम पता करेंगे कि किसी भी आरे में highest और second highest element कौन सा है चलिए इसको execute करके देखरें यहां पे enter the size of array तो हम यहां पे देरें 5 5 देने के बाद 5 numbers elements आपको enter करना परेगा array में तो सबसा परे 12 89 76 43 और एक और 77 तो यहां में देखिए highest 89 है और second highest 77 चलिए enter करते हैं तो यहां देखिए फिर से execute करते हैं कोड को तो यहां पे 6 size देरें आरेका तो चलिए 6 elements इंटर करते हैं 78 7 45 3 9 42 तो यहां मैंने total element इंटर किया 6 तो यहां पर highest element है 78 और second highest है 45 तो सही output आ रहा है तो प्रोग्राम सही से code सही से work कर रहा है अब मैं आपको इस प्रोग्राम को try and करके दिखाने जा रहा हूँ तो यह है code तो इस code को अगर debug कीजिएगा सबसे पहले control main function के पास आएगा उसके बाद यह अंदर जाएगा यहाँ पर मैंने id tab का variable है a double r तो पहला variable है a double r और उसके बाद यहाँ पर और दो और variable है n और यहाँ पर i और यहाँ पर दो और variable है maxon और max2 उसके बाद यहाँ पर printer function है तो जो कुछ भी double code के अंदर है और यहाँ पर scanner function है जो कुछ भी इंटर करेंगा इंटर करेंगा इंटर करते है 5 उसके बाद यहाँ पर printer function सिर्फिर से है यह display करेगा output screen पर इंटर elements in और second array और इसके बाद यहाँ पर i का value स्टार्ट होगा 0 से और चिक करेगा i का value 0 है n का value 5 है 0 less than 5 condition सही होने के वजा से यह अंदर जाएगा और इसके बाद फंक्सान है जो कुछ भी इंटर करेंगे 8 और 0 पर यह 8 और है डाप करेंगे तो चलिए सबसे पहले इसके indexing करदें तो यहाँ पर यह 0 इंटर करेंगे इसके बाद यहाँ पर i का value increase होगा पहले i का value 0 इंटर करेंगा तो i का value फिर increase हो 1 चेक करेंगे 1 less than 5 condition सही है जो इंटर करें 8 और 1 पोजिशन पर नया animate तो यहाँ पर इंटर के 12 उसके बाद i का value फिरसे होगा increase तो i का value 2 फिर चेक करेंगे 2 less than 5 j condition सही है तो चलिए फिरसे i का value 0 और 2 पोजिशन पर इंटर करें इस बाद इंटर करें 8 फिरसे i का value increase जगा i का value 3 चेक करेंगे 3 less than 5 j condition सही है तो चलिए 8 और 3 पोजिशन पर इस बाद 16 इंटर किये उसके बाद i का value पोज़ाएंगा चलिए 8 और 4 पोजिशन पर नार्म इंटर करें यहां पर मैंने इंटर किया 77 उसके आए का वैल यहां पर 5 होगा चलिए 5 less than 5 जग पोज़ाएंगे यहां पर इंट अंडर्सकोर मी तो इंट अंडर्सकोर मीन का वैले यह मैनस 214748 3648 ठीक है तो यह वैलू मैक्स 1 और मैक्स 2 मी जाएगा तो चलिए इसको मैनस 21 ही लिखते है मैनस 21 और 47 तो मैनस 21 ही लिखते है यहां पर इतना नुमबर लिखेंगे तो भी तो मैक्स 1 मी इस चुड़ होगा मैनस 214748 3648 मैनस 214748 मैनस 214748 3648 उसके अध कंट्रोल यहां पर आएगा आई का वैलू यहां पर फिरसे 0 से स्टार्ट होगा तो यहां पर दे रहे हैं आई का वैलू जिरू से स्टार्ट हुआ चिक करेगा 0 लेस तेन इनका वैलू 5 बेजिए तो यहां पर 8 और और 0 पर देन यहां पर चिक करेगा 8 और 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 की 0 पर देन 9 है greater than max 1 9 greater than max 1 का वैलू है –2.47483648 तो अध कंट्रीशन चुके चुगे तो हम Max1 का value Max2 में जाएगा, तो Max1 का value क्या है, यह जो value है, Max1 का value Max2 में जाएगा, तो कोई change नहीं है, उसके बाद 8 और 0 पोजिशन पे जो value है, वो Max1 में जाएगा, तो 8 और 0 पोजिशन पे 9 है, तो 9 जाएगा Max1 पे, तो max1 का value यहाँ पे 9 होगा उसके बाद if condition सही है तो यह else में नहीं जाएगा यहाँ पे उपर जाने के बाद i का value increase होगा i का value 1, check करेंगा 1 less than 5 जोगी condition सही है तो फिर से यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे 8 और 1% greater than max1 1% भी क्या है 12 है और max1 का value 9 है 2 and greater than 9 जोगी condition सही है तो यह अंदर जाएगा तो यहाँ पे max1 equal to max2 तो max1 का value क्या है 9 तो 9 जाएगा max2 में तो यहाँ पे max2 का value जाएगा 9 और यहाँ पे 8 और i का value 1 है 8 और 1% का value maximum भी जाएगा तो 12 यहाँ पे आएगा फिर से इस condition सही तो as part बिना जाके उपर आजाके i का value increase होगा तो i का value 2 चेक करेगा तो 25 जोगी condition सही है तो यहाँ पे 8 और 2% greater than max1 2% पे 8 है और max1 का value 12 जोगी condition सही नहीं है तो as part पे जाएगा तो यहाँ पे 8 और i का value क्या है 2 8 और 2% greater than max1 तो 2% पे 8 है max2 का value क्या है 8 और 2% पे 8 है और max2 का value 9 है जो की condition सही नहीं है तो यह अंदर ना जाके उपर जाएगा i का value increase होगा तो i का value यहाँ पे 3 होगा चेक करेगा 3 less than 5 जोगी condition सही है तो यहाँ पे 8 और 3% greater than max1 3 पे 16 है max1 का value 12 16 greater than 2 है जोगी condition सही है तो यहाँ पे max1 का value max2 में जाएगा तो 12 यहाँ पे max2 में जाएगा और इसके यहाँ और 3 पोजिशन का value max1 में जाएगा तो 16 जाएगा max1 में यहाँ पे 16 आएगा और फिर से यहाँ पे इसके नहीं जाएगा फिर यहाँ पे i का value increase होगा तो आई का वालू 4, चेक करेंगा 4 देश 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 और यहां पे इस condition सही है तो as part में नहीं जाएगा उसके आद आई का वाल यहां पे 5 हो जाएगा चिक करेगा 5 less than 5 जो यह condition सही नहीं है तो अंदर ना ज़े control यहां पे अगा printer function यहां पे first element, first largest element यह output screen पे display होगा और यहां पे percent d maximum के लिए, तो maximum का value यहां पे 77 है तो 77 display होगा और यहां पे second largest element equal to max to the value यहां पे क्या 16 है तो 60 यहां पे display होगा उसके बाद यह main function return 1 यह process return करेगा 1 और इसके में function से बाद हो जाए तो यहां पे highest number यहां पे 77 है element और second highest 16 है तो सही output आ रहा है यहां पे तो यहां पे मैंने इस बाद इन का value पार दिया है आप next time try किए इन का value आप enter कीजिए 10 अगर 10 इंटर करेंगे तो आपको 10 element इंटर करना परेगा element उसके बाद ड्राइन तो same ही होगा तो आप चेक कीजिए ट्राइन बहुत जरुड़ी होता है प्रोग्राम को समझने के लिए अगर ट्राइन चीक है तो आपको प्रोग्राम को लॉजिक समझने आ जाए तो 10 element इंटर कीजिए और same तिले से ट्राइन कीजिए तो आपको जरूर जभी highest number होगा second highest number होगा वो output इसकिन पर डिस्प्लिय होगा तो यह है ट्राइन method जिससे हम पता करेंगे कि array में highest और second highest element कौन सा है तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं new topic के साथ new video में तो thank you इस video के देखने के लिए